हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो क्योंकि अभी सिर्फ रिजल्ट का ही मौसम हो सकता है या अगले महीने, क्योंकि परीक्षा अभी हाल फिलहाल होने की संभावना नहीं के बराबर है। तो बीपीएससी में आप जैसा कि देख रहे हैं चौंसठवीं का साक्षात्कार है जो कि एक बारह से प्रारंभ हुआ था और ख़त्म भी हो गई है और उसके फाइनल रिजल्ट्स की जो कि प्रक्रिया चल रही है। और इसकी जो है आपको इसकी परीक्षा भी आपको अखबारों में दिया हुआ है कि जिस तरह से बना हुआ था, ड्यूटी भी लगाया गया था, तो उसमें है कि आपको चौंसठवीं का फाइनल रिजल्ट है जो कि जल्द जारी किया जाएगा, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई। बिहार लोक सेवा आयोग के संयुक्त सचिव अमरेंद्र कुमार ने बताया कि जून में रिजल्ट जारी करने की कोशिश की जाएगी। तो मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब जून के पहले वीक में, लेकिन जून में कोशिश किया जाएगा। वैसे बार जिनकी पीएमसीएच में मेडिकल जांच होनी थी वह जांच के लिए रिपोर्ट आयोग को प्राप्त हो गई है। अब रिजल्ट बनाने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। संयुक्त सचिव ने बताया कि कोरोना की वजह से काम नहीं हो रहा, कई कर्मी कोरोना से पीड़ित थे। इधर छात्रों का इंटरव्यू फरवरी में समाप्त हो गया। तीन साल से वैकेंसी के हो गए थे, रिजल्ट नहीं आते से छात्र है जो कि परेशान थे। और जैसा कि आपने देखा भी होगा कि इसकी जो है ड्यूटी भी बन चुकी थी और ये आप देख भी सकते हैं यहाँ। तो ये सब तरह का ही चिट्ठी है और ये है जो कि जो उप सचिव, प्रशाखा पदाधिकारी, सहायक ये सब ड्यूटी में लगाए गए थे, उनकी लिस्ट है। उनको चौंसठवीं के फाइनल रिजल्ट के लिए जो कि प्रकाशन की तैयारी के लिए किया गया है। तो उम्मीद है कि आपको जून में जो कि ये रिजल्ट है जो कि आ जाए। और बीपीएससी की रिजल्ट है जो कि कौन कौन सा, और कोई रिजल्ट नहीं, परीक्षाएं बहुत सारी होनी है। तो परीक्षाओं में तो चार से छः महीने विलम्ब होगा, ये तो पहले ही अखबारों में दिया हुआ था। अब आते हैं बीपीएसएससी की जो सबसे बहुप्रतीक्षित है अभी रिजल्ट में, वो है आपको बिहार दरोगा चौबीस सौ छियालीस दरोगा की फाइनल या फाइनल लिस्ट आनी है। कितने कट ऑफ जाएंगे, कट ऑफ का एक पीडीएफ भी जारी हुआ था जो पूरी तरह फर्जी था। कट ऑफ है जो कि इस बार बढ़ने के तो पूरे आसार है, अगले बार जिस तरह से जनरल का कम गया था लेकिन इस बार बढ़ने का आसार, लेकिन कितनी बढ़ेगी, अस्सी के अंदर रहेगी, अस्सी के बाहर भी जाली जाएगी, ये देखना है बस। लेकिन अस्सी के आसपास हो सकता है आपको जनरल की कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि दौड़ भी आधा मिनट हो सकता है। और इसकी जो प्रकाशन है क्योंकि 25 मई तक है जो पूर्ण लॉकडाउन है, उसके बाद ये देखा जाएगा कि अगर ये लॉकडाउन है जो कि बढ़ती भी है या कुछ छूट दी जाती है कर्मचारियों में, तो निश्चित रूप से आपको बीपीएसएससी के जून में ही आपको संभावना है कि बिहार दरोगा का फाइनल मेरिट लिस्ट है जो कि आ जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि अभी क्यों नहीं आ सकती, तो अभी तो ऑफिस बंद है पूरी तरह। चौंसठवीं के लिए आपने देखा कि उसके लिए ऑर्डर निकाल कर जो कि ड्यूटी लगाया, मतलब न्यूनतम कार्य जो एकदम अति आवश्यक हो उसी को करना है। और उसमें फंसा हुआ है, हालांकि ये तो कोर्ट का मामला, कोर्ट में गए हैं तीन सौ छब्बीस कैंडिडेट जिनकी मेडिकल है जो कि मेडिकल का संतावना दिया गया था कि मेडिकल ये फ़िज़िकल कराई जाएगी मेडिकल कारणों से, लेकिन उनकी नहीं हो पाई। तो ये लोग कोर्ट गए हैं तो हालाँकि उससे कोई असर नहीं पड़ेगा। अगर कोर्ट के आदेश बाद में आती है तो बाद में लिया जाएगा, अगर छात्रों के फेवर में नहीं आती तो यही रिजल्ट रह जाएगा, उससे कोई बहुत असर नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ, जब कोर्ट का फैसला आएगा तब होगा, लेकिन रिजल्ट है जो कि आपकी हर हाल में जून में है जो कि जारी हो जाएगी बिहार दरोगा फाइनल मेरिट लिस्ट। और सड़सठवीं बीपीएससी का आप देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि विज्ञापन क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है कि विज्ञापन प्रकाशन जुलाई में होगा, प्रारंभिक परीक्षा अक्टूबर में होगा, मुख्य परीक्षा जनवरी में होगा और साक्षात्कार मई 2022 में होगा। तो क्या ये क्योंकि कैलेंडर जारी कर दिया तो जुलाई में तो जुलाई में भी कम संभावना, क्यों कम संभावना? क्योंकि अधियाचना पहले विभागों से आती है, ऐसा नहीं कि ऐसे ही वैकेंसी निकल जाएगी। जब तक अधियाचना एक लगभग स्तर पर नहीं होती, कि लगभग कंप्लीट स्तर पर नहीं होती, तब तक जो कि डिले होता है। निश्चित रूप से लॉकडाउन का असर हो जो कि इस पर भी बढ़े पड़ेगा और ये भी डिले होगी। तो आपको इसमें और बाकी सब जो परीक्षाएँ हैं आपको पर्यवेक्षक की, परियोजना प्रबंधक की जब स्थिति सुधार होगी, आपको अगस्त में हो या सितंबर अक्टूबर जब भी सुधार होगी तभी ये जो कि आपको परीक्षा हो सकती है, या आपको सहायक अभियंता का है जो कि जो लिखित प्रतियोगिता है ये सब हो सकती है, या इकतीसवीं बिहार, इसमें तो काफ़ी डिले है, चार से छः महीने भी डिले हो सकती है। लेकिन रिजल्ट जो है आपको चौंसठवीं का ही इसमें आएगा। उसके बाद देखते हैं बीपीएससी से ही संबंधित है। तो ये है जो कि मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग है जो ईबीसी को जो दिया जाता है प्रोत्साहन राशि, बीपीएससी अगर प्री पास करते हैं पचास हज़ार रुपये, तो छियासठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में बिहार राज्य के उत्तीर्ण अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन का अंतिम तिथि तीन पाँच निर्धारित किया गया था, इसको बढ़ा दिया गया। आप लोग जो लोग नहीं भरे हैं और छियासठवीं प्री पास कर चुके हैं, ईबीसी में हैं और उसकी योग्यता है जो कि पूरी कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो कि आपको जो कि फॉर्म भर ले। उसके बाद है आपको छः में तेरह, छः माह में तेरह परीक्षाएँ कराने की चुनौती, ये उत्तर प्रदेश पीसीएस का है। तो कोरोना संक्रमण की वजह से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अप्रैल से जून तक की भर्ती परीक्षाएँ स्थगित कर दी है। अब संक्रमण नियंत्रित होने लगा है, उम्मीद है कि जुलाई तक कोरोना कर्फ्यू खत्म हो जाएगा। ऐसा होने पर जुलाई से दिसंबर महीने तक आयोग को तेरह परीक्षाएँ कराकर अविलंब उसका रिजल्ट जारी की चुनौती रहेगी। अगर ऐसा न हुआ तो प्रतियोगिताओं की दिक्कतें बढ़ेगी, साथ ही आयोग के कार्य पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इससे पूरी व्यवस्था पटरी से उतर जाएगी, इसे सुधारना आसान नहीं होगा। कुछ साल पहले तक यूपीपीएससी की परीक्षाएं व रिजल्ट सालों तक लंबित रहते थे। डॉक्टर प्रभात कुमार के नए अध्यक्ष बनने के बाद समस्त परीक्षाओं की तेजी से निस्तारित कराने के साथ सालों से लंबित रिजल्ट भी जारी कराया गया। बीते साल जो कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद उन्होंने युद्ध स्तर पर काम करके कैलेंडर के अनुरूप समस्त परीक्षाएँ पूर्ण करवाई थी। वैसे ही चुनौती मौजूदा समय में भी है। आयोग ने 2021 के कैलेंडर में 16 परीक्षाएँ प्रस्तावित की है, लेकिन अभी तक सिर्फ तीन परीक्षाएँ हुई है।
स्थगित परीक्षाएँ बहुत सारी हैं, आप देख रहे हैं। और प्रवक्ता डिग्री डिग्री कॉलेज, प्रधानाचार्य है जो कि सम्मिलित राज्य कृषि सेवा की है। अक्टूबर से जो कि मुख्य परीक्षा सम्मिलित है, उसी तरह जुलाई में भी है। बहुत सारी परीक्षाएँ हैं। सात साल से एपीएस भर्ती का इंतजार कर रहे प्रतियोगी। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2015 के बाद पीसीएस जो कि एपीएस यानी अपर निजी सचिव पदों की भर्ती नहीं निकाली है। आयोग को शासन से भर्ती का इजाजतनामा मिल चुका है। दो बार भर्ती की परीक्षा के कैलेंडर में प्रस्तावित हुए, लेकिन आयोग ने विज्ञापन नहीं निकाला। प्रतियोगियों का प्रतिनिधिमंडल शुक्रवार को आयोग के अध्यक्ष संजय सिन्हा से मिला। ज्ञापन देकर एपीएस की भर्ती जल्द निकालने की मांग की। प्रतियोगी ने कहा कि जल्द भर्ती नहीं निकली तो आयु सीमा खत्म हो जाएगी। प्रतियोगी दीपक कुशवाहा का कहना है कि आयोग ने अपनी परीक्षा कैलेंडर में 2017 उसके बाद 2018 में निर्धारित की थी, लेकिन अभी तक ये बहाली नहीं आई। मतलब उत्तर प्रदेश में भी लंबित परीक्षाएँ जो कि आपको जुलाई तक उम्मीद है खत्म होगी, तो अगस्त सितंबर से यहाँ भी शुरू होगी परीक्षाएँ। फिर उत्तर प्रदेश से ही पुरुषों एवं महिलाओं के लिए उप निरीक्षक, नागरिक पुलिस एवं पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर पीएससी अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के पदों सीधी भर्ती हेतु है जो कि आमंत्रण है जो कि तीस पाँच तक आयोजित किया गया था। इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है आपको पंद्रह जून तक है जो कि कर दिया गया है इसका आवेदन भरने की तिथि। तो जो लोग नहीं भरे हैं उत्तर प्रदेश दरोगा की, तो वो लोग है जो कि भर लें। और पंचानवे सौ चौंतीस जो कि रिक्त पद है, ये बेहतरीन मौका भी है। बिहार में एनसीसी के जो कि चौवालीस सौ चौरानवे सीटें बढ़ गई है, छात्रों को होगा फायदा। तो निजी स्कूल के अधिक से अधिक विद्यार्थी अब एनसीसी में अपना कैरियर बना पाएँगे। सरकार द्वारा जूनियर डिवीजन और जूनियर विंग एनएफसी के पूर्ण स्व वित्त पोषण योजना के तहत एनसीसी कैडेट की संख्या में बढ़ोतरी की गई है। देश भर में जो कि एक लाख कैडेट को मंजूरी मिली है। इसमें बिहार और झारखंड निदेशालय को कुल चौवालीस सौ चौरानवे अतिरिक्त एफ एस एस जोड़ी और जे डब्ल्यू सीटें आवंटित की गई। योजना में अब बिहार और झारखंड के निजी स्कूल के छात्र और छात्राएँ एनसीसी में नामांकन ले पाएँगे। इस संबंध में एनसीसी ग्रुप के जे एस अहलूवालिया ने बताया जिन निजी स्कूल में 500 से लगभग नामांकन होगा उन स्कूलों के लिए एनसीसी प्रशिक्षण है जो कि चलाया जाएगा और ये 2021-22 के लिए होगा। तो इससे जो कि बिहार के छात्रों को जो कि फ़ायदा होगा। यहाँ मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग पी सी एस भी है जो कि आपको कोरोना संक्रमण फैलते हुए बीस छः को जो होने वाली थी परीक्षा, मूल्यांकन कर, परिस्थितियों का मूल्यांकन करते हुए बीस छः प्रारंभिक जो परीक्षा थी उसको रद्द कर दिया गया है। अब इसको ग्यारह आठ दो हज़ार इक्कीस को तय किया गया, मतलब ग्यारह अगस्त को जो कि तय किया गया। तो कहीं ना कहीं जो कि हालात है जो कि सभी लोगों की नज़र है जो कम से कम अगर सुधरती भी है तो आपको अगस्त में थोड़ी बहुत सुधर सकते, थोड़ी बहुत जो संभावना नहीं तो सितंबर या अक्टूबर भी जा सकती है। तो और जिस तरह से दिया हुआ था R B N T P C की जुलाई में होगी या आपको बिहार बी एड की जो परीक्षा होगी पंद्रह, तो ये सब परीक्षाएँ तो होने की कोई संभावना नहीं है, लेकिन इसके बाद दो तीन महीनों में हो सकता है हालात सुधर सकते हैं तो परीक्षाएँ हो सकती है।
रिक्त पद किए जाएंगे चिन्हित, बहाली जल्द। तो भूमि संरक्षण से जुड़े कार्य में मानव बल की कमी न आए, इसके लिए कृषि विभाग भूमि संरक्षण निदेशालय के अंतर्गत रिक्त पदों को चिन्हित कर नियुक्ति जल्दी ही भेजेगा। और इधर आदेश भी निकला है कि अगर जो लोग नियुक्ति जल्दी नहीं भेजेंगे तो उन पर कार्रवाई भी की जाएगी। तो उम्मीद है कि आपको वैकेंसी इसको इसके आ सकती है। और जहाँ तक बात है B S S C C G L three का बहुत सारे लोग अपडेट मांगते हैं, इसलिए मांगते हैं क्योंकि अखबारों में भी दिया हुआ था कि आपको पंद्रह मई के आसपास वैकेंसी, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि पच्चीस मई तक है जो कि बंद है, इसलिए अभी कोई अपडेट नहीं है। जब तक ऑफिस खुलेगी नहीं, हो सकता है पच्चीस के बाद लॉकडाउन इसी तरह सेम बढ़ाया गया तो बिल्कुल नहीं खुलेगी। थोड़े बहुत अति आवश्यक कुछ नोटिस वोटिस निकल जाता है, लेकिन आपको डिले होगी और अभी कोई संभावना नहीं है ना इसकी। जब ऑफिस ही नहीं खुली तो इसकी चर्चा कहाँ से होगी, इसीलिए इसका कोई अपडेट नहीं। जब तक ऑफिस नहीं खुलेगी तब तक आपके कोई अपडेट भी नहीं है और वैकेंसी निकलने की जो संभावना वो भी बताना काफ़ी मुश्किल है। तो आपको वेट करना पड़ेगा कि 25 के बाद लॉकडाउन में क्या 25 प्रतिशत खुलती है, 33 प्रतिशत, या फिर से कार्यालय बंद ही रहती है। ये आदेश का आपको इंतजार करना पड़ेगा, तभी ये जो कुछ update B S S C C G L three के विज्ञापन का आ सकता है। तो इसी के साथ धन्यवाद।